तो स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। तो हम लोग इस वीडियो में जो देखेंगे आज कक्षा बारहवां का इतिहास और आपका सेट पाँच, ठीक है, जो फर्स्ट परीक्षा, जो फर्स्ट टर्मिनल एग्जाम जो होने वाला है, उस फर्स्ट टर्म एग्जाम में आपका जो मॉडल सेट रिलीज किया गया था Jharkhand Board के द्वारा, जे सी ई आर टी के द्वारा, उसका सेट हम लोग एक से लेकर चार तक देख लिए थे, जो चैनल के ऊपर आपको मिल जाएगा। और हम लोग पांचवा देख रहे हैं, तो पांचवा चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको बता दें कि पांचवा जो है, इस सेट को पढ़ना कितना इंपॉर्टेंट है, वो भी हम आपको डिस्कस करके भी हम समझा देते हैं कैसे क्या है। सो कहा गया है कि ये जो आपका सेट है उससे आपका 90% क्वेश्चन पूछा जाएगा। 90% क्वेश्चन जी, 90% आप समझ रहे हैं, लगभग 90% अगर 40 का हम लोग निकालते हैं तो 36 निकलता है, है ना। तो 36 निकलता है, 36 क्वेश्चन को गोली मारिए, 36 नहीं होगा तो क्या आप 30 तो जरूर मिलेगा आपको। 30 क्वेश्चन आप तीस क्वेश्चन तो इस सेट के अंदर से, पांच सेट के अंदर से ही आने वाला है। तो सेट कितना इंपॉर्टेंट है आप समझ ही गए होंगे, है ना। तो सेट को पढ़िए, इस तरह से पढ़िए कि जो आपका समय दिया गया है उस समय को एक घंटा भूल जाइए, तीस घंटा में, तीस मिनट में ही आप इसको कवर कर दीजिए, ठीक है। चलिए, तो आप ये समझ गए होंगे जो हम आपको समझाना चाह रहे थे। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि लोथल की खोज किसने की, तो लोथल की खोज किसने की है, चलिए इसको देखेंगे। उससे पहले अगर आप चैनल पे आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबा के जरूर रखिए। और आपसे छोटा सा एक रिक्वेस्ट है कि आपके लिए हम इतना मेहनत कर रहे हैं तो आप हमारे लिए थोड़ा सा मेहनत कर दीजिए कि आप इस वीडियो को दोस्तों के पास अपने स्कूल ग्रुप में ज़रूर शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, लोथल की खोज किसने की, तो लोथल की खोज जो किया है वो है एस आर राव ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। पुरोहित राजा का अवशेष किस नगर से प्राप्त हुआ? पुरोहित राजा का अवशेष जो प्राप्त हुआ है वो जो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ था। मौर्य साम्राज्य के प्रथम शासक कौन थे? तो मौर्य साम्राज्य के प्रथम शासक जो थे वो थे चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो चौथा में के अर्थशास्त्र के अर्थशास्त्र के रचयिता कौन थे? तो अर्थशास्त्र के रचयिता जो माने जाते हैं वो है विष्णुगुप्त, ठीक है। आगे देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन, पांचवा में दिया हुआ हड़प्पावासी तांबा कहाँ से प्राप्त करते थे? तो हड़प्पावासी तांबा जो प्राप्त करते थे उसका देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा और खेतड़ी, ठीक है। तो खेतड़ी से प्राप्त करते थे, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर छः। छः में दिया हुआ है क्या आपका? छः में दिया हुआ है कि हाँ, छः में दिया हुआ है धोलावीर की खोज किस किस वर्ष हुई थी? तो धोलावीरा का खोज जो हुआ था वो आपका हुआ था 1990 में, ठीक है। और सिंधु घाटी सभ्यता में सेना किस स्थान, सोना, सोना है, सेना नहीं सोना है, सोना किस स्थान से मिलता था? तो सोना किस स्थान से मिलता था? तो ये जो मिलता था वो है दक्षिण भारत से, ठीक है। आठवां नंबर क्वेश्चन देखिए, आठवां में दिया हुआ है कि शुंग वंश की स्थापना किसने की? तो शुंग वंश की स्थापना जो किया है वो है पुष्यमित्र ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। चलिए नौवां नंबर, भारत के प्राचीनतम मुद्रा को किस नाम से जाना जाता है? तो भारत के प्राची-, प्रा-, प्राचीनतम मुद्रा जो है उसको किस नाम से जाना जाता है? तो दोनों के नाम से जाना जाता है, ठीक है, दोनों। आगे देखिए दसवां नंबर क्वेश्चन, दसवां में है कि बुद्ध रच-, बुद्ध चरित्र के लेखक निम्न में से कौन है? तो बुद्ध चरित्र के लेखक जो हैं वह है, कालिदास, भास, अश्वघोष, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। चलिए ग्यारहवां नंबर देखिए कि निम्न, निम्नांकित में से कौन गुप्त वंश का शासक था? तो कौन गुप्त वंश का शासक था? तो सही आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है। आगे देखिए बारहवां क्वेश्चन, अशोक का राजाभिषेक कब हुआ? तो अशोक का राजाभिषेक जो हुआ था वो था दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में। सांची का स्तूप किस राज्य में स्थित है? तो ये आप सभी को पता होगा कि मध्य सांची का स्तूप जो स्थित है वो मध्य प्रदेश में स्थित है, ठीक है। यहाँ पे बी दे दिया, यहाँ पे सी होगा, ठीक है, मध्य प्रदेश में है, ठीक। तमिलनाडु यहाँ पे बी है, ठीक। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, चौदह नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, चौदह नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है कि जात कथा में किसके पूर्व जन्म की कथाएं संकलित है? तो जात कथा में जो है वो बुद्ध के है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? तो पूर्ण ज्ञान के लिए जैन धर्म में जो शब्द का प्रयोग किया गया है कैवल्य किया गया, ठीक है, कैवल्य, ठीक। चलिए सोलहवां नंबर क्वेश्चन देखिए कि महावीर के बचपन का नाम क्या था? तो महावीर के बचपन का नाम जो था वो था वर्धमान था, ठीक है। महावीर का जन्म किस महाजनपद में हुआ है? तो वह महावीर का जो जन्म हुआ है वो हुआ है वज्जी महाजनपद में, ठीक है। आगे देखिए, बौद्ध समुदाय में प्रथम विभाजन किस संगीति में हुआ था? तो हुआ था जो वो हुआ था आपका चतुर्थ में, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। चलिए उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन देखिए, उन्नीसवां में दिया हुआ कि पंच महाव्रत संबंधित है निम्न में से किससे पंच महाव्रत संबंधित है? तो ये जो संबंधित है वो आपका जैन से संबंधित है। चतुर्थ बौद्ध संगीत कब हुआ था? तो चतुर्थ बौद्ध संगीत जो हुआ था एक सौ ईस्वी में हुआ था, ठीक है। सूफी परंपरा में खानकाह से क्या अर्थ है? तो सूफी परंपरा में खानकाह का अर्थ है आश्रम, ठीक है। चलिए आप बाईसवां नंबर क्वेश्चन देखिए, बाईसवां में दिया हुआ कि चैतन्य प्रभु महाप्रभु किसके उपासक थे? तो चैतन्य महाप्रभु जो थे वो जो थे वो थे कृष्ण के उपासक थे, ठीक है। चलिए हम लोग तेईसवां नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। तेईसवां नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है कि नटराज के रूप में शिव की प्रतिमा का निर्माण किस राजवंश के द्वारा किया गया? तो किस राजवंश के द्वारा किया गया? तो वो किया गया था चोल के द्वारा, ठीक है, ऑप्शन ये सही हो जाएगा। वज्रयान किस धर्म से संबंधित है? तो वज्रयान जो संबंधित है वो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बौद्ध से, ठीक है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखिए कि जगन्नाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? जगन्नाथ मंदिर जो स्थित है वो है पुरी में स्थित है, ठीक है। और ये पुरी कहाँ स्थित है वो आप हमें कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। चलिए, महा मगहर में किसका मृत्यु स्थान माना जाता है? तो मगहर में किसका मृत्यु स्थान माना जाता है? तो ये हो जाएगा कबीर का, ठीक है, ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा। किस काल के प्रशासन में अयंगार व्यवस्था प्रचलित थी? तो किस काल में? तो ये जो था आपका विजयनगर काल में, ठीक है। चलिए, तालीकोट का युद्ध कब हुआ था? तो तालीकोट का युद्ध कब हुआ था? तो यहाँ पे दिया हुआ है ऑप्शन चार, इसमें से आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आप बताइएगा कि सत्रह सौ छप्पन में कौन सा युद्ध हुआ था, ये कमेंट करके आप हमें जरूर बताएंगे। चलिए पच्चीस उनतीस नंबर क्वेश्चन देखिए। उनतीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ कि महानवमी डिब्बा किस साम्राज्य से संबंधित थी? तो ये किस साम्राज्य से संबंधित थी? तो ये जो था वो विजयनगर साम्राज्य से था, ठीक है। चलिए, देवराय द्वितीय किस साम्राज्य के राजा थे? तो देवराय द्वितीय किस साम्राज्य के राजा थे? तो दिया हुआ है ऑप्शन चार, इसमें से सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, विजयनगर साम्राज्य के थे, ठीक है। गोपुरम क्या है? गोपुरम क्या है? तो गोपुरम क्या है आप बताइए, चलिए कमेंट कीजिए आप, गोपुरम क्या है? तो मंदिर के चार दीवारी का मुख्य द्वार है। अकबर के दरबारी इतिहासकार कौन थे? तो अकबर के दरबारी इतिहासकार जो थे वो थे अबुल फजल, ठीक है। और आप बताइएगा कि तानसेन अकबर के दरबार में किस पद पे थे, स्थापित थे, आप कमेंट करके बताइएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा फसल मूलतः भारत का नहीं है? तो कौन सा फसल? तो आपका सभी जो है वो भारत का नहीं है, मक्का, आलू, टमाटर ये भारत के नहीं है। फतेहपुर सीकरी को राजधानी किसने बनाया? तो ये कमे ये क्वेश्चन जो था वो आप सेट तीन में या मतलब कि पिछले वाले सेट में एक से चार के बीच में सेट में पूछा गया है, तो आप ध्यान से इसको देखिएगा कि किसने बनाया, ये पता हो गया होगा, याद हो गया अभी तक तो आप कमेंट भी कर दिए होंगे, ऑप्शन नंबर बी सही हो गया होगा, ठीक है, अकबर ने बनाया था। पैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, पानीपत का दूसरा युद्ध कब लड़ा गया? तो पानीपत का दूसरा युद्ध कब लड़ा गया? तो वो लड़ा गया था उन्नीस सौ पंद्रह सौ छप्पन में, ठीक है। तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि प्रथम युद्ध कब लड़ा गया था, ठीक। चलिए तीस छत्तीस नंबर क्वेश्चन को देखिए। छत्तीस नंबर क्वेश्चन में दिया हो कि मीर सैयद अली और अब्दू अब्दू अब्दुल शमशाद जो प्रसिद्ध चित्रकार थे मुगल दरबार में किस शासक ने लगा लाया? तो किस शासक ने लाया था? तो ये जो लाया था वो आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, अकबर, अकबर ने लाया था, ठीक है। जहांगीर के ले जहांगीर नामा के लेखक कौन है? तो जहांगीर नामा के लेखक जो है वो जहांगीर खुद है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम लोग आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस। तो अड़तीस में दिया हुआ है यहाँ पे कि अकबर ने मजहर की घोषणा कब की? तो अकबर ने मजहर की घोषणा जो की थी वो किया था पंद्रह सौ उनासी में, ठीक है। चलिए अड़तीस नंबर देख लिए हम लोग, उनचालीस और लास्ट आपका चालीस है। ये दोनों देखने से पहले अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। हम आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को दोस्तों के पास जरूर शेयर कर दीजिएगा, थोड़ा सा आप मेरे लिए मेहनत जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। उनचालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, उनचालीस में कि ताजमहल का निर्माण किसने करवाया? तो ताजमहल का निर्माण जो करवाया था वो शाहजहां ने करवाया था। जाजिया प्रथा को किसने समाप्त किया? तो जाजिया प्रथा का जो समाप्त किया वो अकबर ने समाप्त किया, ठीक है। तो हम लोग एक से लेकर चालीस तक देखें और कम सेट पाँच हम लोग देख लिए, पाँच में से पाँच कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो आप सभी सेट को अच्छे तरीके से पढ़िए और इस सेट को इस तरीके से पढ़िए कि आप परीक्षा में अच्छे नंबर, परीक्षा में अच्छा नंबर अप्लाई, ठीक है। चलिए तो वीडियो हो रहा है लंबा, वीडियो को करते हैं अंत। जय हिंद।